दुनिया विविधता से भरी है। जो चीज़ें हमारे यहाँ सोना है, हो सकता है इस धरती के किसी दूसरे कोने में उसका मोल मिट्टी जितना हो। अब दूध, दही, मक्खन, घी, चॉकलेट, मिठाइयों को देखते ही मन में हमारे एकदम लगता है वाह, अभी खा लें। ये चीज़ें हमारी संस्कृति और खान-पान में समाहित हैं। इन्हें हम भरपूर मात्रा में खाते भी हैं। हम इन्हें हेल्दी खाने की श्रेणी में भी रखते हैं। इसके बिना हमारी रसोई अधूरी है। लेकिन दुनिया में एक ऐसा भी देश है जहां इन चीज़ों को बेहद तुच्छ माना जाता है। वैसे इनका दूध मक्खन नहीं खाना बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात तो ये है कि ये दुनिया का एक सबसे आधुनिक देश है। यहाँ के लोग दुनिया में एक सबसे तीव्र बुद्धि वाले यानी सबसे तेज दिमाग वाले कहलाते हैं। इनका आईक्यू लेवल बहुत हाई है। इनके यहाँ तमाम तरह के इनोवेशन हो चुके हैं। ये टापूनामा देश अब तक 26 से अधिक नोबेल पुरस्कार जीत चुका है। यहाँ की कंपनियां दुनिया पर राज करती हैं। आपके घर में भी इस देश की किसी न किसी कंपनी का एक सामान तो जरूर मिल जाएगा। दरअसल हम बात कर रहे हैं भारत से करीब 5500 किलोमीटर दूर स्थित एक द्वीपीय देश की। यह दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। भारत के कुल क्षेत्रफल के करीब दसवें हिस्से में बना है ये देश। यहाँ की आबादी हमारे उत्तर प्रदेश की आबादी से करीब आधी है। ये देश इतिहास में कभी गुलाम नहीं रहा। ये करीब 2700 सालों से आजाद है। यहाँ दुनिया की सबसे पुरानी कंपनी बनी थी। यहाँ के लोग बहुत ज्यादा दिनों तक जीते हैं। यहाँ की औसत उम्र चौरासी साल है। इससे आगे केवल सिंगापुर है। तो इतना कुछ बताने के बाद आपको हम अब इस खूबसूरत देश का नाम बता देते हैं। ये देश है हमारा मित्र देश जापान। जापान के बारे में तमाम खूबसूरत जानकारियां देने के बाद हम अब आपको बता दें कि इस देश में डेयरी प्रोडक्ट का इस्तेमाल नहीं के बराबर होता है। सांस्कृतिक तौर पर यहाँ के भोजन में डेयरी प्रोडक्ट शामिल नहीं है। फिर भी ये दुनिया के सबसे स्वस्थ और कड़ी मेहनत करने वाले लोग हैं। दरअसल जापान के इतिहास में ही डेयरी प्रोडक्ट की कोई अहमियत नहीं रही है। इस बारे में कोरा वेबसाइट पर खूब सवाल पूछे जाते हैं। इसमें से एक यूजर ने जवाब दिया था कि उनका मानना है कि जापान के लोगों के भोजन में परंपरागत तौर पर डेयरी प्रोडक्ट का इस्तेमाल नहीं होता, लेकिन द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यहाँ थोड़ा डेयरी प्रोडक्ट का इस्तेमाल होने लगा है। इसके पीछे का कारण ये है कि वर्ल्ड वॉर के तुरंत बाद यहाँ बड़ी मात्रा में खाद्य पदार्थ आयात किए जाने लगे हैं। एक अन्य यूजर ने बताया कि जापान की भौगोलिक स्थिति ऐसी है कि यहाँ पशुओं को पाला ही नहीं जा सकता। जापान के 80% हिस्से में पहाड़ियां हैं। यहाँ पर गायें भैंस पालने की परंपरा ही नहीं रही है। इतना ही नहीं, अधिकतर पूर्वी एशियाई देशों में डेयरी प्रोडक्ट का इस्तेमाल बहुत कम होता है। चीन में भी डेयरी प्रोडक्ट की मांग बहुत कम है। एक अन्य यूजर ने ऐतिहासिक तथ्यों का हवाला देते लिखा कि जापान के लोग डेयरी प्रोडक्ट से नफरत करते हैं, उनको डेयरी प्रोडक्ट की गंध बेहद गंदी लगती है। जापान में करीब छह साल बिताने वाले एक रिसर्च स्कॉलर ने लिखा कि जब जापान के लोग पहली बार पुर्तगालियों से मिले तो उनको लगा कि ये लोग बेहद गंदे महकते हैं। दरअसल उनकी आशंका के पीछे तर्क ये था कि यूरोप के लोग बहुत ज़्यादा दूध मक्खन खाते हैं और बहुत कम नहाते हैं, जबकि जापानी लोगों को डेयरी उत्पाद की गंध बहुत खराब लगती है। जापानी रोज नहाते भी थे। हालांकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जापान में डेयरी प्रोडक्ट का चलन बढ़ गया। रिसर्च स्कॉलर अपनी एक जापानी दोस्त की कहानी शेयर करते हैं। उन्होंने लिखा कि उनके एक दोस्त को स्कूल के दिनों में लंच खत्म नहीं करने की सजा दी गई थी। सजा में उसे पाउडर से बना दूध पीने के लिए दिया गया था। उन्होंने मुश्किल से नाक दबाकर यह दूध पिया था। कोरा वेबसाइट पर रिसर्च स्कॉलर ये भी बताते हैं कि जापान के होकाइडो में पशुपालन इंडस्ट्री है। यहाँ दुधारू पशु पाले जाते हैं, लेकिन इनको पालने के पीछे का मकसद दूध नहीं बल्कि मांस के लिए इन पशुओं का इस्तेमाल होता है। तो आपने देखा ये दुनिया कितनी अजीबोगरीब है। कहीं दूध अमृत की तरह माना जाता है जैसे हमारा देश, और कहीं दूध से लोग नफरत कर सकते हैं जैसे जापान। ऐसी ही बहुत सारी खबरों के लिए आप बने रहिए nation Speaks के साथ।